नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगिल पे मैं हूँ आपका दोस्त शुभम मिश्रा तो सभी IPL फैन्स के लिए ब्रेकिंग निउस निकल कर सामने आई है जहां BCCI और IPL गवर्निंग काउंसिल ने IPL 2024 का 100% कंफर्म और फाइनल शेडियूल ओफिशल तौर पर यानिकी अधिकारिक तौर पर अनौंस कर दिया है जहां इंडियन प्रीमियर लीग का सीजन 17 यानिकी टाटा IPL 2024 की शुरुवात 22 मार्च से होगी और 22 मार्च को पहला मैच डिफेंडिंग चैंपियन्स चन्नाई सुपर किंग्स और रॉयल चेलिंजर्स बैंगलॉर के बीच चन्नाई के M.A. चितंबरम स्टेडियम में खेल जाएंगे लेकिन जेनरल इलेक्शन्स की वज़े से BCCI और IPL गवर्निंग काउंसल ने शुरुवाती 17 दिनों का ही शिडियूल अनौंस किया है जहां IPL 2024 के शुरुवाती 17 दिनों में टोटल 21 मैचस खेले जाएंगे तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर IPL 2024 के शुरुवाती 21 मैचस का शिडियूल क्या है सभी मैचस की टाइमिंग क्या होगी और मैचस कौन से वेन्यूस पर खेले जाएंगे तो overall ये वीडियो ने वाली है काफी ज़दा इंटरस्टिंग और इंफॉर्मेटिव इसे last तक जरूर देखीगा और अगर आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दू कि अगर आप इंटरनेशनल क्रिकेट और IPL 2024 से जुड़ी हर छोटी बड़ी न्यूस और अपडेट्स इसके लावा सभी मैचस की accurate prediction पाना चातो तो आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जोइन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल क लिंक आपको वीडियो के description बॉक्स में इसके लावा comment बॉक्स में सबसे उपर पिंड मिल जाएगा लिंक पर क्लिक करके आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जोइन कर सकते हैं तो कुछ इस प्रकार से है IPL 2024 के शुरुवाती 21 मैचस का complete schedule जहां Tata IPL 2024 का first match 22 मार्च को खेला इसके लावा 3 मैच भी 23 मार्च को ही खेला जाएगा कोलकाता Night Riders और Sun Rises हैदराबाद के बीच कोलकाता में जबकि 4 मैच होगा 24 मार्च को राजिस्थान रोयल्स और लखनू सुपा जैंट्स के बीच जैपुर में इसके लावा 5 मैच खेला जाएगा 24 मार्च को ही गुजरा टाइटन्स और मुंबई इंडियन्स के बीच एहमदाबाद में, जबकि छटा मैच होगा 25 मार्च को रॉयल चेलेंजर्स बैंगलॉर और पंजाब किंग्स के बीच बैंगलूरू में, इसके लावा 7th मैच खेला जाएगा 26 मार्च को चन्नेई सुपर किंग्स और गुजराट टाइटन्स के बीच चन्नेई में, इसके बाद जो आटवा मैच है वो खेला जाएगा 27 मार्च को सनर्वाइजर्स हैदराबाद और मुंबई इंडियन्स के बीच हैदराबाद में, इसके इलावा 9th मैच होगा 28 मार्च को राजस्थान रोयल्स और डेली कैपिटल्स के बीच जैपूर में, जबकि 10th मैच खेला जाएगा 29 मार्च को रोयल चेलेंजर्स बैंगलॉर और कोलकाता नाइट वैडर्स के बीच बैंगलूरू में, इसके इलावा 11th मैच होगा 30 मार् और पंजाब किंग्स के बीच लखनो में, जबकि 12th मैच खेला जाएगा 31 मार्च को गुजराट टाइटन्स और सन्राइजर्स हैदराबाद के बीच एहमदाबाद में, इसके बाद 13th मैच होगा 31 मार्च को ही डेली कैपिटल्स और चन्नी सुपर किंग्स के बीच वाइज इसके लावा 14th मैच खेला जाएगा 1 अप्रेल को मुंबई इंडियन्स और राजिस्थान रॉयल्स के बीच मुंबई में, जबकि 15th मैच होगा 2 अप्रेल को रॉयल चैलिंजर्स बैंगलॉर और लखनू सुपर जैंट्स के बीच बैंगलूरू में, इसके लावा 16th मैच खेला जाएगा 5 अप्रेल को संर्वाइजर्स हैदराबाद और चन्ने सुपर किंग्स के बीच हैदराबाद में, जबकि 19th मैच होगा 6 अप्रेल को राजिस्थान रॉयल्स और रॉयल चैलिंजर्स बैंगलूर के बीच जैपूर में, जबकि 20th मैच खेला जाएगा 7 अप् मैचस का 100% कंफर्म और फाइनल शेडियूल, इसके लावा मैं आप सभी को बता दू कि जैसे ही जनरल इलेक्शन्स की डेट अनॉंस होंगी, वैसे ही BCCI बाकी बच्चे हुए मैचस का भी शेडियूल अनॉंस कर देगा, तो जैसे ही बाकी बच्चे हुए मैचस का शेडिय अनॉंस होगा, आपको सबसे पहले अपडेट इसी चैनल पर वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी, और अब दोस्तों बात कर लेते हैं टाइमिंग्स के बारे में, तो जिस दिन डबल हेडर होगा, यानि कि एक दिन में दो मैचस, तो उस दिन पहला मैच इंडियन टाइम के हिसाब से शाम के साड़े साथ बजे से, यानि कि 7.30 पीम से स्टार्ट होगा, और जिस दिन सिर्फ सिंगल हेडर मैच होगा, यानि कि एक दिन में सिर्फ एक मैच, तो उस दिन वो मुकाबला इंडियन टाइम के हिसाब से शाम के साड़े साथ बजे से, यानि कि 7.30 पीम से स स्टार्ट होगा क्योंकि पहले मैच से पहले ओपनिंग सर्मनी भी होगी इसी वज़े से फर्स्ट मैच आदा गंटा लेट स्टार्ट किया जाएगा So friends, वीडियो में फिलाल इतना ही I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा So friends, मिलते हैं आप से किसी नई और इंट्रस्टिंग वीडियो में Till then, take care, stay safe and good bye